Sound design, इसे video editing का दिल कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि sound design is all about feeling. After this video आपका sound design बहुत बेहतर होने वाला है, मजाक नहीं कर रहा हूँ। और हाँ, अगर आपको sound design के बारे में एक इन डेप्थ नॉलेज चाहिए, कौन से साउंड इफेक्ट को क्या बोलते हैं, या फिर एक बिगिनर्स गाइड चाहिए, तो उसके ऊपर मैं एक डिटेल video बहुत पहले बना चुका हूँ। आप मेरे चैनल पर जाकर ये वाली video देख सकते हो। तो सबसे पहले मैं आपको फिल्टर्स के बारे में बता देता हूँ। फिल्टर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर मेरा एक साउंड इफेक्ट है जिसका नाम है वुश हिट, इसको हम पहले सुन लेते हैं। यूट्यूबर्स ये गलती करते हैं, थोड़ा सा मैं इसको पीछे रख दे रहा हूँ, तो आप इसका इम्पैक्ट सुन लीजिए। गलती करते हैं। अब मैं इसमें लो पास फिल्टर लगाता हूँ। पहले मैं लगा देता हूँ, फिर आप खुद समझ जाओगे कि इसका काम क्या होता है। तो मैं इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ। अब आप देखना, ये गलती करते हैं। This is before करते हैं एंड this is after करते हैं। अब फर्क ये है कि लो पास फिल्टर लगाने से पहले जो साउंड इफेक्ट था वो ज़्यादा शार्प था, तो लो पास ने उसका इम्पैक्ट काफ़ी कम कर दिया। तो इसका यही काम होता है। अब ये हमारी क्रिएटिविटी के ऊपर है कि हम इसको कैसे यूज़ करते हैं। मैं इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ। कभी कभार कोई मैं एक ऐसा सीन एडिट कर रहा होता हूँ जहाँ पर मुझे एक बहुत अच्छा इंपैक्ट चाहिए, मतलब भारी इंपैक्ट चाहिए, लेकिन वो एक तरीके से थोड़ा सटल भी हो, तो वहाँ पर मैं जो दो तीन साउंड इफेक्ट होते हैं मैं उनको स्टैक कर देता हूँ एक के ऊपर एक। तो वहाँ पर जो सबसे लास्ट वाली साउंड होती है या फिर बीच वाली साउंड होती है, या फिर अगर टोटल चार साउंड्स हैं तो उनमें से एक दो पर मैं ये लो पास फिल्टर लगा के देख लेता हूँ, तो मेरा इंपैक्ट ओवरऑल एक सटल भी आ जाता है और वो एक हैवी भी होता है। तो अब मैं इसको अंडू कर रहा हूँ। अब ये हमारा नॉर्मल साउंड इफेक्ट है।
गलती करते हैं।
अब लो पास का उल्टा है हाई पास। देख लेते हैं हाई पास क्या करता है। अब आप समझ ही गए होंगे कि हाई पास क्या करता है, फिर भी मैं आपको बता दे रहा हूँ।
गलती करते हैं।
तो देखो इसने क्या किया, इसने साउंड को बहुत ज़्यादा शार्प कर दिया, मतलब इतना शार्प कर दिया कि उसका इंपैक्ट बिल्कुल ख़त्म हो गया, लेकिन वो शार्प बहुत है। जैसे कि आपको मैं फिर से सुनाता हूँ।
गलती करते हैं।
तो अब आप देख सकते हो लो पास और हाई पास फिल्टर्स में बहुत ज़्यादा जान है, इनमें बहुत ज़्यादा चीज़ें छुपी हुई हैं। ये आपकी क्रिएटिविटी के ऊपर है कि आप इन फिल्टर्स को कैसे यूज़ करते हो। sound design में ये दोनों फिल्टर्स बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं, ट्रस्ट मी। तो अगर आपको बहुत अच्छा sound design क्रिएट करना है अपनी वीडियोज़ में, तो आप लो पास और हाई पास फिल्टर्स का यूज़ ज़रूर करो। बेशक एक दो बार में गलती हो जाए, लेकिन उनको लगाओ, उन पर एक्सपेरिमेंट करो, अपनी क्रिएटिविटी बाहर आने दो। अब मैं इसको यहाँ पर अंडू कर देता हूँ। अब हमारा एक फिल्टर और है, ये मैं थोड़ा कम यूज़ करता हूँ, लेकिन ये भी इंपैक्ट के लिए ही यूज किया जाता है। अब आप कह रहे हो कि अमन भाई इंपैक्ट वर्ड का काफी यूज कर रहे हो, तो भैया sound design का जो ओवरऑल मतलब है वो इंपैक्ट लाना ही है हमारे पूरे एडिट में। तो मैंने स्टूडियो सर्च किया तो यहाँ पर हमारा स्टूडियो रिवर्ब आ गया। अब मैं इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ।
गलती करते हैं।
अब यहाँ पर आपको ज़्यादा फर्क दिखाई नहीं दे रहा होगा, इसलिए हम इसकी सेटिंग्स में जाते हैं। यहाँ पर स्टूडियो रिवर्ब हमारा इफेक्ट्स कंट्रोल पैनल में आ गया। अब मैं यहाँ पर एडिट पर क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पर हमारे पास बहुत सारे प्रीसेट्स दिए हुए हैं, जैसे कि ड्रम, लार्ज, मतलब ये आपको प्रीसेट बना दिए गए कि अगर बहुत बड़ा हॉल है तो वहां पर कैसा रिवर्ब आएगा, छोटा सा रूम है तो वहां रिवर्ब कैसा आएगा। हम एक दो एग्जाम्पल ले लेते हैं। वोकल वाला तो नहीं, क्योंकि हमारा जो है वो साउंड इफेक्ट है, तो हम ग्रेट हॉल करके देखते हैं। मैं यहाँ पर इन एंड आउट पॉइंट लगा देता हूँ और मैं यहाँ पर ये इस बटन पर भी क्लिक कर दूंगा। इससे क्या होगा कि जो आपके इन एंड आउट पॉइंट के अंदर जो भी चीज होगी टाइमलाइन पर वो रिपीट होती रहेगी। तो अगर मैं इस बटन पर क्लिक करूंगा तो इसको सुन लेते हैं।
गलती करते हैं।
गलती करते हैं।
तो आप देख सकते हो ग्रेट हॉल वाला इंपैक्ट आ रहा है इसमें रिवर्ब। अब हम इसको चेंज करके देखते हैं, रूम एम्बियंस पर करते हैं,
गलती करते हैं।
ठीक है, थोड़ा सा फर्क आ रहा है। वोकल रिवर्ब करके देखते हैं, ट्राई करते हैं क्रिएटिविटी, क्या पता अच्छा बैठ जाए।
गलती करते हैं।
हाँ, ये थोड़ा सा फर्क लग रहा है मुझे, बहुत सटल सा फर्क आ रहा है। अब साउंड डिजाइन का मतलब ही यही है कि बहुत सटल सटल चीजें एक बहुत लार्ज इंपैक्ट डाल देती हैं। अब देखो इन सेटिंग से तो आप खेल ही सकते हो, मतलब जो भी आपको अच्छी लग रही होगी। अब मैं यहाँ पर इसको रिवर्ब की आपको साइन समझा देता हूँ। देखो रिवर्ब से क्या होता है, तो अगर आपने मेरा संदीप सर वाला पॉडकास्ट देखा होगा जो दृश्यम टू के एडिटर हैं, तो वहां पर जो उसका इंट्रो है, वहां पर जब वो लड़की कोल्ड ड्रिंक पी रही होती है, जो वो स्ट्रॉ वाली है, वहां पर मैंने स्टूडियो रिवर्ब ही यूज किया है।
होगा क्या?
तो अब आप इस एग्जाम्पल से समझ गए होगे कि रिवर्ब किस लिए यूज किया जाता है। देखो रिवर्ब आप हर जगह यूज नहीं कर सकते। मेरा ये मानना है जहां पर आपका सीन में थोड़ा सा पॉज आ रहा हो या फिर थोड़ा सा रुक रहा हो, उसके बाद कुछ सिनेरियो चेंज हो जाएगा, तो वहां पर आप स्टूडियो रिवर्ब को यूज कर सकते हो। मैं तो अभी इसको ऐसे ही यूज कर रहा हूँ, बाकी और भी नए नए तरीके मैं सीखूंगा तब आपके साथ मैं वो शेयर कर दूंगा। तो अब मैंने आपको तीन फिल्टर्स के बारे में बता दिया। यहाँ पर मैं प्रीमियर प्रो यूज कर रहा हूँ, लेकिन इस तरीके के फिल्टर्स आपको डाविंची रिजॉल्व में भी मिल जाएंगे। एंड फाइनल कट प्रो मैंने अभी तक यूज नहीं किया है, यहाँ पर मैं हंस इसलिए रहा हूँ क्योंकि इसके ऊपर एक। तो अब हम बात करते हैं साउंड डिजाइन के एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर की, जो है साउंड मिक्सिंग। अब साउंड मिक्सिंग का यहाँ पर ये मतलब है कि तो जब आप पूरी कंप्लीट एडिटिंग करते हो तो उसका ये मतलब तो है नहीं कि सिर्फ एक दो साउंड्स ही होंगे आपके पास। वहां पर आपके पास वॉइस ओवर भी होगा, म्यूजिक भी होगा उसके नीचे, फिर साउंड डिजाइन भी होगा, बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स भी होंगे, फिर एक हल्का सा एक और कोई म्यूजिक भी होगा। तो ये सारा आपका स्टैक होता चला जाएगा। तो यहाँ पर बहुत सारे लोगों को ये कंफ्यूजन होती है कि अमन भाई हम वॉइस ओवर का कितना वॉल्यूम रखें, हम अपने म्यूजिक का कितना वॉल्यूम रखें, हमारा जो ओवरऑल साउंड डिजाइन है, जो हमारे साउंड इफेक्ट्स हैं उनका कितना हम वॉल्यूम रखें, पूरी ऑडियो को हम कैसे डिवाइड करें कि हमारा जो पूरा एडिट है वो इवन लगे और जो हमें सुनाई दे रहा है ओवरऑल वो हमें अच्छी साउंड सुनाई दे। अब I don't know कि और एडिटर्स क्या यूज करते हैं, बट जिस वक्त तक मैं ये वीडियो बना रहा हूँ इस वक्त तो मैं यही तरीका यूज कर रहा हूँ, लेकिन इन फ्यूचर अगर मुझे कोई और बेहतर तरीका मिलता है तो वो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो अभी मैं क्या करता हूँ कि मैं वॉइस ओवर को सबसे ज्यादा प्रायोरिटी देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल जो मेरा वॉइस ओवर का साउंड है वो सबसे ज्यादा होगा, फिर उससे थोड़ा कम होगा मेरे म्यूजिक का, और फिर उससे थोड़ा कम होगा मेरे साउंड इफेक्ट्स का। तो इस तरीके से आप अपने पूरे साउंड डिजाइन को एक ऑर्डर में लेकर आ सकते हो। तो मैं चाहता तो मैं इस वीडियो को बहुत डिटेल में बना सकता था, बट मैं चाहता हूँ कि आपका वक्त बचे और आप इन चीजों को खुद एक्सपेरिमेंट करो, खुद ट्राई करो और खुद सीखो।